हेलो दोस्तो आज बहुत ही चटपटी स्पेशल रेसिपी के साथ में मिल रहे हैं तो इस चटपटी रेसिपी को बनाने के लिए चैनल कुक पित रिष्टा में आपको बहुत स्वागत है वेलकम टू माई चैनल कोक वेट प्रिष्णा दोस्तों इस चटपटी रेस्पी को बनाने के लिए हम यहाँ आज यूज करेंगी जमीकंद जिसको ओल भी बोलते है इस तरीके के जमीकंद हम यहाँ आज ले रहे है मैंने यहाँ पर पावगोर जमीकंद लिया है इस तरी से को आधाव ने काट लिया था बहुत ही बढ़िया जमीकंद की टेस्टी रेसीपी बनी गया जी तो रेसीपी कम्प्लीट देखीगा रेसीपी अच्छी लगी चल्लों को सुब्स्ट्राइब केजिगा वीडियो को ला इस तरी साइड का एक प्रिस निकालेंगे चकु से बहुत ही ध्यान से निकालेंगे क्योंकि जमीकंद बहुत ही कड़क होता है इस तरी से एक प्रिस मैंने निकाल दिया है अब इसका छिलका हम उतार लेते हैं बहुत लिए टेस्टी रेसिपी, दोस्तो रेसिप पूरी फूरी कम्प्लीट देखिएगा, रेसिपी अच्छी लगए, चैनल को सब्स्क्राइब किजीगा वीडियो को लाइक किए दिका सब्सक्राइब करने के कोई चार्जिस नहीं लगते हैं दोस्तों तो ज़रू सब्सक्राइब कीजेगा बहुत यह टेस्टी रेसिपी है इस तरह से जैमीकंद का सबका चिलका मैंने निकाल लिया है अब इसके हम पीसिस निकाल लेते हैं यह सभी की पीसिस तरह से हम निकाल लेंगे अब इसके बात हम क्या करेंगे छोटे छोटे पीसिस हम इसके काटेंगे जब इकन जो होता है बहुत कड़ा कोता है तो इसको पकड़े में समय लगता है इसलिह हम इसकी pieces जो है वह छोटी-चोटी kita लेंगे, बारीक और पटले के इस और से उसकी pieces निकालिएंगे इस size के हमारी के pieces निकाल लीजा है वहाथ यह बड़ी और टेसॹी डी रेसिपी है तो recipe complete देखिएगा, recipe अच्छी लगे, subscribe कीजिएगा, like कीजिएगा सभी pieces minister से निकाल लिया, उसको 2-3 बार अच्छी से simple पानी से wash कर लेंगे हमेने इसको wash कर लिया है, अब इसमें हम याइट करेंगे 2 cup पानी simple पानी यूज किया है, और हमें जमीकंद में पानी सिर्फ इतना ही लिए नहीं होता है कि जमीकंद के उपर थोड़ा सा पानी देखें बस, बहुत सारा पानी की जिरुएत नहीं होती है अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जमीकंद को उबालते ही टाइम पर हम यहाँ पर यूज करेंगे कोई भी marble का पत्थर आपके पास available हो तो वो डाल दीजे, अद्रिस मट्टी का कोई दिया है वो भी रिक्स से उबलने के टाइम पर पत्थर को निकाल लेंगे, यहाँ पर जमीकंद मैं अच्छी से उबाल लिया यहाँ दे कि इस तरी के जमीकंद हमार को उबलावत चाहिए इतना कि हम उसे मैश कर सके जैसे आली की पराठे का मैश हो जाते है ना करेक्ट वैसे इतना जदा मैश हो जाना चाहिए च्छी से हम इसको मैश कर लेता है आप उसको मैश करने के लिए इस तरह से सबको менश कर लेंगे जमीकंद को, कहीं कोई पीस दीखना नहीं चाहिए मैं सारे चमिकंद को अच्छी से मैश कर लेती हूँ बहुत ही बड़िया टेस्टी रेसीवी हमारी सरसे रेडी हो जाएगी पूरा चमिकंद अच्छी से मैं मैश कर लूँगी आपर यह सारा चमिकंद मैं अच्छी से मैश कर लिया है अब इसमें आट करेंगे आदा चमच काला नमक, आदा चमच सादा नमक, आदा चमच भुना हुआ जीरा पाउडर, चोथाई चमच लाल मुची पाउडर, और उसके बाद आट करेंगे थोड़सा बारी कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया, एक मीटम साइस के हरी में चिलेंगे, और भी फ्लेवर देने के लिए हम एड़ करेंगे 1-4 टेवल स्पून चिली फ्लेक्स राट चिली फ्लेक्स अमने एड़ किया है यहां पर साथ ही उसकरेंगे दो मिडियुम साइस की नीबू उसका रस हम निकाल लेंगे और उसे इसमें एड़ कर देंगे नीबू करेस इसमें जरूर एड़ कीजिए का बहुत ही बढ़िया टेस्ट इसका आता है अब इसमें एड़ करेंगे कच्चा सरसू का तेल यानि मस्टर्ड आयल थोड़ सा मस्टर्ड आयल में आपर एड़ किया और अच्छी से मिक्स कर लेंगे सरसू का तेल कच्चा ही डाल कीजेगा इस तरह से हम मस्टर्ड आयल इसमें एड करके अच्छी से मिक्स कर लेंगे तेल को अच्छी से मिक्स कर लीजेगा इसकी अंदर इस इसका ध्यान रखिएगा अच्छी से तेल हम यह मिक्स कर लेंगे थोड़ा सरसो का तेल हम इसमें और एड़ करेंगे एक साथ सरसो का तेल हम एड़ नहीं करेंगे थोड़ा थोड़ा करके ही इसमें एड़ करेंगे टोटल अप्रॉक्स इतने पावबर हमारे जमिकन था उसके अंदर हमने सरसो का तेल एड़ किया है आप इसकी consistency देखिए ये consistency हमारे को इसकी रखनी है इतना flowing ये होना चाहिए अच्छे से mash करके सरसु का तेल अच्छे से mix करेंगे बहुत ही बड़िया चट्पड़ी चट्पी हमारी है ready हो गई है बहुत बड़िया इसका taste है इसको आप 3-4 दिन भी खा सकते हो इसको बस उबालने के टाइप में घ्यान रखे कोई पत्थर या मार्बल डाल कर ही इसको उबालियेगा बाद में इसको निकाले जागा चट्पड़ी चट्पड़ी रडियो गई फिर मिलते हैं नही रेसिप के साथ बाई फ्रेंड्स